डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट।
इस अपील के तथ्य इस प्रकार हैं कि एन वेणुगोपालन नायर नामक व्यक्ति की एक मोटरयान दुर्घटना में मृत्यु होने पर उसके आश्रितों अपीलार्थियों द्वारा प्रतिकर की ईप्सा करते हुए मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण के समक्ष दावा अर्जी फाइल की गई थी फुल स्टॉप। अपीलार्थी मृतक की पत्नी है, अपीलार्थी और उसकी पुत्रियां हैं और अपीलार्थी उसकी सास है फुल स्टॉप। दुर्घटना के समय मृतक की आयु बावन वर्ष थी फुल स्टॉप। मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण ने मृतक का वार्षिक वेतन आठ लाख सत्तासी हजार एक सौ अड़तालीस रुपये के रूप में लिया फुल स्टॉप। इसके लिए मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण ने ग्यारह का गुणक लागू किया और निर्भरता की हानि शीर्ष के अधीन प्रतिकर की संगणना करने के प्रयोजनार्थ उसके व्यक्तिगत व्ययों के लिए आय की एक चौथाई कटौती की फुल स्टॉप। मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण ने दावा अर्जी की तारीख से वसूली की तारीख तक सात पॉइंट पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज सहित प्रतिकर के लिए चौहत्तर लाख पचास हजार नौ सौ इकहत्तर रुपये की कुल राशि अधिनिर्णीत की। प्रत्यार्थी बीमा कंपनी द्वारा मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण के अधिनिर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील फाइल की गई फुल स्टॉप। उच्च न्यायालय ने यह अभिनिर्धारित किया कि मृतक की सास अपीलार्थी मृतक की विधिक प्रतिनिधि नहीं थी फुल स्टॉप। इसके अतिरिक्त उच्च न्यायालय ने यह अभिनिर्धारित किया कि मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण को निर्भरता प्रतिकर का निर्धारण करने के लिए विभाजित गुणक लागू करना चाहिए था फुल स्टॉप। पैरा मृतक की मोटर यान दुर्घटना में मृत्यु हो जाना, मृत्यु के समय पर उसकी सास उसके साथ रहना और भरण पोषण के लिए उस पर आश्रित होना मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण द्वारा विधिक प्रतिनिधि मानते हुए प्रतिकर का अवधारण किया जाना। अपील में उच्च न्यायालय द्वारा सास को मृतक पर आश्रित न मानते हुए प्रतिकर में कटौती किया जाना। चूँकि मोटरयान अधिनियम एक हितकारी विधान है और इसके उद्देश्यों की पूर्ति के लिए विधिक प्रतिनिधि पद का एक उदार और व्यापक निर्वाचन किया जाना चाहिए और इसे केवल मृतक के पति या पत्नी, माता पिता और बालकों तक सीमित नहीं किया जाना चाहिए तथा जहां अभिलेख की सामग्री से स्पष्ट रूप से यह सिद्ध होता हो कि मृतक की सास अपने आश्रय और भरण पोषण के लिए मृतक पर आश्रित थी और लंबे समय से मृतक और उसके परिवार के साथ रही थी, वहां वह विधिक प्रतिनिधि होने के कारण प्रतिकर के लिए दावा अर्जी कायम रखने की हकदार है और मृतक पर उसकी आश्रितता के लिए प्रतिकर से इनकार करना न्यायोचित नहीं कहा जा सकता है। फुल स्टॉप पैरा मोटरयान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी धारा एक सौ अड़सठ अवधारणा मृतक प्रतिकर की मोटरयान दुर्घटना में मृत्यु हो जाना मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण द्वारा मृतक की आयु, उस पर परिवार के सदस्यों की आश्रितता और उसकी स्थायी नौकरी तथा मासिक आय के आधार पर ग्यारह का गुणक लागू करते हुए प्रतिकर अवधारित किया जाना। फुल स्टॉप अपील में उच्च न्यायालय द्वारा मृतक की सेवानिवृत्ति पूर्व और सेवानिवृत्ति पश्चात की संभाव्य आय की संगणना करने के लिए विभाजित गुणक का प्रयोग करते हुए प्रतिकर को कम किया जाना न्यायोचितता न्यायालय द्वारा आश्रितता की हानि की संगणना के प्रयोजन के लिए दुर्घटना के समय पर मृतक की वास्तविक आय पर विचार करते हुए भावी संभाव्यताओं को ध्यान में रखकर उसमें परिवर्धन करना चाहिए और जहां मृतक की आयु दुर्घटना के समय बावन वर्ष थी और उसकी स्थायी नौकरी थी, वहां विभाजित गुणक का प्रयोजन करते हुए प्रतिकर का निर्धारण करना न्यायोचित नहीं कहा जा सकता है। फुल स्टॉप समाप्त।